बिस्विल्लाइराम रहीं। वस्ले अलेकुम नाजरी ये अमाने से जिएशिए प्रोग्राम फैसले घडी बाहिया अफ़ता अफता मोगरी। हैं हर जमूरिएत ते रखंदर यकी रखंदर ऐखास सोर्त एंसानियत ते यकी रखंदर जला ईयो वड़ो खतरनाथ फैसलों है जहें फैसलें नसही कश्मीरीन पर कश्मीरीन सां गरों गर्ड पूरी दुनिया में रहन दद हर मालूँ के छिरकाय वे दो तच्छा कश्मीरीन इंदोस्तान जड़ी रीत तो ते काविज आहे अई फोजू ड़लका को मधी का फोजू बोकले करें उन्हें जी जेका असलियत आहे उनके तब्दिल करने में जेका कोशिश मोधी सरकार करें पी वरी वड़ी हुआ है अगर गाल क्यों तो मोधी सरकार नरंदो बोधी हमेशा कोशिश कई किटे न किटे कश्मीर में कश्मीर ने के अकलियत में पंडित हैं हिंदोस्तान ज्वस्तान बोलका मानूं उते आबात करें आहें उत्ते का कश्मीर जी उनके कड़ी बीजित खतम कए वांचे अगर चवन रिफरेंड़म करायो तो इतरा मानों उते मोजूद हो जन घट में घट अगर वो रिफरेंडम भी थे तो किते ना किते उने रिफरेंडम में उते रहंतर मानों इंदुस्तान जी हक में फेस्टों जाज़ तया तह अर उने मासा कश्मीर जी अंदर जी को जुलम नहीं यहां दिली में रहंद जैके आज परड़ें साफी जत्सक्राइब जेए गाल के मानों के गाल बोल करना जला इजाज़त दिनी वजे तो पुचंत औरन सांथ शाप्यों वहे वाप्रे इते गाल कतं नहीं तो तो उते ग्योंकिल हमार्ट पी इस्ते वाल कहा है प्याम लाँ केमिकल हैं लाजह कियों ऑफ़ अगर गाल की हूं तरज भी जिक के स्क्रें ते मनाज़र नज़र जिए लिजन प्या जैको तो इसस्थीर हूं वीडियो अचेंप्यू उए इनताई खतरनाक हैं केमिकल हथ्यार सां नसाही इनसान जो चेरो खराड़ तहीं पर वह पाकिस्तान पाकिस्तान सांगरोगर पूरी दुनिया में आलमी सता ते जिका अज फैसलों कईवा है पूरी दुनिया कश्मीर जी इन पंज आगस फैसले के इगर इन ने क्रो स्याहत तरीन नी करे मलायो भी दो पूरी दुनिया में दुनिया के बुधायो भी दो तो पाकिस्तान रहे पाकिस्तानसा गड़ोगर जी कि दुनिया में मनँआएं वग्धान पैसका उते हक मिले, उए उन्हें जी मर्जी आहे, उए आजाद, एक रियास्त आजाद, मुल्क, पाकिस्तान, जे कुछ चाहे पर तो किते न किते, पाकिस्तान इंसा उन्हें दिल धड़के थी, असा सा उए गड़ रही सकन, इन्हें ते गाल बोल करना से, मुझे आप मेमान, मुझ बशीर, बशीर सदो सहीव आएं, जे को राइटर आएं, कालम नादीज आएं, असासा, चारही मेमान मुझूद आएं, जो तालब को एड़ी धरती सां हैं, कश्मीर सां, यकिन नी, कश्मीर जो जो को डुख आहे, वो बहसित पाकिस्तानी मात मैसूस कियां पर उस दुनिय करे थी, पर जे के धरती धरी आएं, अनंताइं, जे का सूरत इहाला, उन्ते गाल बोलकदा से, मैं, जो है, मुझताक, बट साप, आपकी जाने वाँगा सबसे पहले, सर, आज के दिन, मैंने जैसे कहा, के दस लाग से जाइद फोज जो है, इस वक्त, कश्मीर के अंदर है, और इसके साथ साथ, जो है, पंडित और दूसरे लोग जो हैं, पूरी दुनिया से लाके बसाये जा रहे हैं, इविन के, मोदी ने, जो पिछले दिनों एक, वहां पर दुनिया को दिखाने के लिए, एविन किया था, आपको याद होगा, के फारें से यहां पे इंडस्टि यह रिफरेंडम से डर लग रहा है, खोफ है कि आने वाले वक्त में, पाकिस्तान और पाकिस्तान के किश्वीरी जो चाह रहे हैं पूरी दुनिया में, ऐसा तर नहीं होगा के आने वाले वक्त में, अक्सिरियत को जो है, अकलियत में तब्दिल करते हैं, मुश्ताक साथ, बिस्विल्लाह रहा हैं, बिल्कुल आप ते बज़ा फरमाया है, मुश्तान को यह खोफ है, उसको यह ड़त है, कि लेके सततर साल से वो हम पे काबिस हैं, और सतर साल से उसके बहुत सारे एक्डामाद उखाएं, कश्वीरी जो अपना बनाने के हैं, लेकिन कश्वीरी पर कश्वीरी तक आज तक एक हैं कि उनके नारा है, कि हम भारत से आजादी मंगते हैं, तो बहुत को यह ड़त है, कि उसके बहुत सारे तब से जल्म के वो कुन सा जल्म है, जो उनको नहीं डाया गया, वो कुन से लालश चो नहीं दी गई, लेकिन उसके बावश्यूद भी, कि लिए अजिता हैं चाहिता हैं कि हम पाकिस्तानी हैं पाकिस्तान के सब्सक्राइब करें नारा है और इस थोप की वज़ा से जब वारत ने देखा कि मैंने तमाम तर अपने जो इक्दामा थे उठाए इस आजारी की ताहिए को प्रश्ट करने के लिए खत्म करने के लिए उसके बावजूद भी कश्मीरी अपने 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 इस नारे से बाज नहीं आ रहे हैं तो उसके जो अब इसने आर्टिकल 2 दिये थे कश्मीर को कश्मीर को एक खुस्षी होसे थासिल की उसको खतन किया उसकी खतन करने के वज़ा यह है कि उसके वहां डेमिग्राफिक्स चेंज़ ला गिए उसको यह पता था कि जब भी हम राज श्मारी के लिए इसके सार्ट पर लड़ तक किया कि जूही होँ ही यहां हाला च्री होंगे हम आपको यह आज़ाजी का हंधा रित ने खाएंगे कको घाईजी का धर वारत के साथ थाएंगे हमें उसमें उसमें िरहां की घीसर अजाएं ellos उसी भौब की वज़ए से उसने जो ही अब लिये दिये और भॉज इसके बाल उसके बाल उस्टे बैहनी स्लाव गे रियासथीवाक्षन्दों को कश्मीर की जानी गी सब्सक्रणा देडी नो को बसाने लगा कश्मीर में वह इसी हुजा से कि उसको पता है कि आज ने कल मुझ जाके समय सर्मूंगों होना है मुझे राश्मारी कराइए पड़ेगी क्यास्का नामे के कश्मीर में और उस तो तोड के लिए अब गे रियासती बाशन्दू को देखी और ताकि कल जब ये राश्मारी का भूका आए और मेरी जो क्यास्का नामे नमर गेम वो मेरी हक में हो लेकिन या याद रिखिए अल्ह अल्ह तलद वे खाचिंक को बुए और उसमी वो बिल्कुल मुश्टाइब आप यहां रही है का मैं इम्तियास साथ की तरफ जाना चाहूंगा एक तो तहए के फैसले की घड़ी है मैं समझता हूं के पूरी दुनिया और बिल्कुसूस हम जो पाकिस्तानी हैं हम यही क्या रहे हैं के कम से कम मेरी जब हिंदुस्तान के मीडिय पर जब बात होती है हम टाक शो में जब पाडिसिपेट करते हैं तो हम तो उनसे यही मतालबा करते हैं कहते हैं कि छोड़ दें और कुछ ना करें दिली में मौझूद जो आजाद एक जरा इबलाग के जो लोग हैं उनको सिर्फ वहां तक ले जाएं और कश्मीरों से बात क पोचेगी क्यूंकि कश्मीरी तो चाते हैं कि वो पाकिस्तान के साथ आएं और वो एक आजादी की जो तहरीक थी कि आपने सब को जेलो में डाल दिया या तो मार रहे हैं या फिर जेलो में डाल रहे हैं इम्तियाजा आप पांच अगस्ट का जब यह बारत में किया वहां 321, 370 और 321 को वहां पर खत्म किया तो उसके बाद वहां के मगउजा कश्मीर के हालात जो है इंत्याई के शीदा हुई उसके बाद देखे काफी आरसे तक कर्फ्यू भी लगा रहा और लोगों को जो है एक इनसानी जेल के उसमें रखा गया और दूसरी बात यह है कि माश जिए मार नहीं दिया गया जहां पोचना चाहिए तैस में भी अमारे जो है नफसानात हुई तो मगउजा कश्मीर के अवाम तो हमेशा जो है अपनी जो जाइज तारीक है जो उसको भारत ने भी हग दिया है और अकवाइम मुतहिदा ने भी हाग दिया है बारत ने जो पूरस नहीं किया था उसको किसी ने बताया नहीं था सिर्फ उसको ये इस वज़े से गया है कि आप जो है वहां पर मखबूद कश्मीर में राइश हुमारी करा है और वो जो चाहेंगे उसके मताबिक हैसला होगा तो बारत ने उसकी भी खिलाव फर्जी की फिर उसके वो अक किस में आप 10 कश्मीर के से नहीं था क्वारत को हैं मखबूद कि क मैश्मीर के लिए अपना रौरो हीं ख्रुद को छोड़ना चाहिए जिससरा हो अपनी हट डिर दर्मी दिखा रहा है माबगूद कश्मीर में इस वक्त भी वो कह रहा है कि हमने मगउजा कश्मीर में जो है अमन लाया है वहां पर अमन की वहां पर अमन हो रहा है वहां कोई ऐसी बात नहीं हो रही है आप देखें वहां दस लाग के करीब फोज है दस लाग के फोज के अलावा वहां पर पहले जो पुलीस है और इंटिलिजन्स के अधारे है और मुफ्तिलिफ अधारे वो 15 लाग के करीव बनते अगर बारत अतना अमन का दावेदार होता तो उससे कोई एक हजार माँ फोजी कम किये नहीं किये उससे मजीद फोजों को लाया है अमना त्यात्रा की वो सूरत में हो जब वो आज अमना त्यात्रा हो रही है तो एक लाग मजीद फोजों का अधाफा किया है अब आपने बात की कि मस्ते कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान का एक आहम रोल बनता है कि कि पाकिस्तान हमारा वकील भी है और मौसिन भी है इस तरह जो है OEC का एक रोल बनता है OEC में देखे हमारे जो प करता है मगर आप देखें वहसी में इतने सताओन मुस्लिम कंट्री में है वो जो है खामोशा ही तमाशी नहीं सिर्फ तर्की और मलेशा यह एक दो तीन कंट्री है जो बात करते है कश्मीर की पाकी अजारी जो मुस्लिम कंट्री है वो इस वक्त भी खामूच है इसमें एक तो यह करना चाहिए पाकिस्टा को इसमें तेजी लानी चाहिए और जो हमारे O.S.C. के पहले मुस्लिम मुमाले को उनको मगज़ा कश्मीर के हवाले से तो वो आगा करते है, इस हवाले से वो कांफरेंस भी होती है और OIC का इजलाज भी होता है, खासकर कश्मीर के बारे में, मगर उसमें अमल नहीं होता है, इसमें एक तेजी लानी चाहिए पाकिस्तान और भाएर की दुनिया में भी आगर वो कोशे क्र रह attackers कार और डिजक कायं करना चाहिए हुकुम पाकिस्तान को, तो कश्मीर के हवाले से दिख करना चाहिए पूरी जो भाहर की दुनिया है मसे देरिए, इसी तरह वहाँ पर देखे आप हमारे कश्मीरी डाइस्पोरा इस वक्त जो है उसको एक्टिवेट तो है वो मगर उसमें भी जो है उसमें भी तेजी आनी चाहे और आप देखें मगूजा कश्मीर में इस वक्त क्या हाला थे वहाँ पर कोई बगात नहीं कर सकता है वहाँ सोशल मीडिया पर पाबंदी है इसी तरह वहाँ पर जो है इलेक्टरानिक प्रिंट इस वक्त सारा कुछ वहाँ पर बंद है अगर कोई बात भी करता है तो उसको जो है पब्लिस सेफटी एक्ट के ताहत गिरिफदार किया जाता है इसी तरह आप देखें वहाँ पर ज जो है जब अकवाएं मतेज में दी थी वो उसके बाद जो इसको तीन साल के लिए भी तक जो हो है नजर बंद है भाहरत कि जेल में वैसी तरह हमारे कुल जमार्टी हुरियत काईदें के काईदीन पांच आगस के बाद वो जो है पांच आगस के पहले भी उनको गिरिफतार हुई थी उसके बाद भी देखे वहां पर जो है वो गिरिफतार है और बारत के मुफ्तिलिफ जेलो में नजर बंद है बिल्कुल मैं आपकी तरफ बापस आँगा बशीर साब की तरफ जाना चाहरा हूं बशीर साब आपका बहुत शुक्रिया आपने वक्त निकाला बशीर सा ने थे आपने की हैं मगर इस वक्त अलमी सता पर आप एक राइटर हैं समझते हैं के आलमी दुनिया जैसे कि इंध्यासा बदा रहे थे के तर्की हो गया या इंडोनेशिया हो गया कुछ ऐसे मुमालिक हैं मुस्लमान जो कश्मिरी के इस मुद्दे को समझते हैं या इस तक सारा कमाल सفारतकारी का होता है, अगर आप चाहते हैं कि दुनिया आपके साथ जुड़े, तो दुनिया को काईल करना पड़ता है, और हमें यह तसलीम करने में कोई हरज नहीं है, हमारे जो साथी आपके साथ जुड़े हुए हैं, यह हमारी उरीयत सिर्कार पांच अगैस 2019 में जो उसने एकदाम किया वो यूएनों की करारदादों की वालेशन थी बिल्कुल उसके उसके बाद क्या हुआ कि उन्होंने इन्सानी हुकूक की बत्तरीन खिला परजियां की हैं जैसा कि हमारे साथी ने कहा कि कुर्म पर्वेज मज़र्द जारा इंटरनेशनल एबार्ड यह जनलिस्त थी उसको वहाँ से भागना पड़ा पहले एरस्ट हुई और कहीं लोग इन्सानी हुकूक के जतने कारकून थे सारे ग्रिफतार कर लिए और जो जनलिस्त हैं उन सब को ग्रिफतार किया अब साभी यह है कि पहले खबर लिखता है हाँ मीडिया परसन को यह रिपोर्ट दे सकता है यह उन्होंने एक मकमल बंद कर लिया उसको जिस इसी बन्याद पर हम यह कहते हैं कि हाज यह दुनिया की सबसे बड़ी जेल है लेकिन हम जो है उसको इंटरनेशनली इंटरनेशनली बेनलकवामी ब्रादरी को इस बात पर क पाइल नहीं कर सके कि बारत जो है वो इस टेम दुनिया में बत्तरीन वालेशन कर रहा है इनसानी हुको की वहां जबके मुदी ने जो वहां मजामतकार थे जिन्होंने एरजाज किया जिनके गर पे रैप हुआ जिनकी बच्ची बेन को जो है वो इस्तमाई रैप हो रहा है किनन पोष्ष पूरा आपने एक गट है वो हमारे दो गट है वहाँ जो जुम हुआ एक सोखावतीन को जो है वो रहभ किया इस्तमाई दो तीन कमपेटनिया अर्मी पूरा एक मनसुबा बंदी के तहıt एक फोजी अथेहर के तहत एक जंगी अथेहर के तहत उनको जो है वो बच्चों को जवा किया जा रहा है भंसकों का अगर एक तो यह बात है न कि एक काइड की आजादी और जो शुनारी चिर्माइज की है यूएन्डों Effects का ज़से बढ़के यह है कि जो इन्सानी हकूग की कि अलमबदार मुलक है या जो जमोरी मुलक है वहाँ मिकामा इंसानी ह कू की बत्तरी निवार्डेशन उस पर दुनिया को काईल नहीं कर सके और दुनिया को अगर काईल नहीं कर सके तो यह हमारी नाकामी थी, हमारी वजारती, हमारी सफारतकारी की नाकामी थी, अभी एक हमारे साथी नहीं बताया, कि वहाँ कश्मी वजारते खारजा में कोई भी होते हैं, सारे अताशी होते हैं, मैं नाम निए रहा, लगे आगा गए नहीं होता है, तो कर कश्मीर अताशी नहीं होता, अगर पाकस्तान, मैं इसे बढ़के आपको याद होगा कि जब पाकिस्तान पिप्स पार्टी की हकूमत थी तो उस वक्त भी एक काम हुआ था बड़ा जबर्दस जो मीदे जर्नलिस्ट मैं भी इंडियन चैनल पे पार्डिसिवेट करता हूं और डिफेंड करता हूं कश्मीर के उन तमाम मजाल कि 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 वो किसी स्यासी जमाद से तालुग रखते हैं कि उन्होंने पूरी दुनिया में सफारती तोड़ पर जो है ना तमाम पार्लिमेंट और सेनेट के रुकनों को जो है मेंबर्स को जो है बहजा कि आप कश्मीर कौस को लेकर और खास तो पर ये पांच आगस दोजार उ इंत्रव्यो मेंने सुने थे एक साथ को एक साथ को ये नहीं पता था कि महभुबा मुफ्ती का जो ठीक है में मैं बहक। तो यह वह संसाथ की बात कर रहे हैं मैं समझत पूझ जी. इसमें आप जो है मसला कश्मीर को समझने वाले लोगों को आगे लाना पड़ेगा बिल्कुल दुनिया को जाके अपने मसाइल इन वफ्त में और सभारतकारी में शामल करना पड़ेगा ये औरियत कानफरांस जो बैटी है इसलाबाद में इनके लोगों को बेजना पड़ेग जाके ये अपने मसाइल बताएंगे बिल्कुल मैं वो उसी तरफ आ रहा था कि इस दफ़ा इस दफ़ा जो है इस दफ़ा जो है मौजुदा हकूमत पे ये जबेदारी वाइद है और मैं समझता हूं कि बड़ा अच्छे एकदाम है कि आज के दिन पांच तारीक से कराची स कश्पोर और कश्पोर से फिर कश्मीर तक मैं हमेशा आपने प्रोग्राम में इंट्रो में कहता हूं कि कम से कम पांच आगस के हवाले से पूरी कौम मुतहद है बिल्कुल सही है बलकर कश्मीर इशू पे पूरी कौम मुतहद है लेकिन आपको जो आप पालिसी कंटिन्यू नी पड़ेगी हुसानी एक साल तो बहुत उच्छा हो गया थे साल छोड़ दिया बिल्कुल मैं शेक शेक साब की तरफ जाँंगा अबिलमाजी साब की तरफ जाँगा शेक साब बेल्ली किस्थ बारा रहा है बिल्कुल सफारत कारी में कशमीरियों को भी शामल करना पड़ेगा जो अपना बकादमा जागे दुनिया में लड़ेगा। सारे पाकिसानी कशمीर के हैं निमाइनदा पाकिसान का हर फर्द है कश्मीर रहा है। नाजरीन को वो मनाजर उन मनाजर की तरफ ले जाना चाहूंगा पहले कि जब हिंदोस्तान की गासिब और जाबिर हुकुमरानों ने चार अगस्त और पांच अगस्त के दर्मियानी शब में जमु कश्मीर के हुकुक पे शब खुन मारा लोग चुए कि आराम पजीर थे उन्हें नहीं मालूम था कि बाहर क्या हो रहा है गली कोचे बाजार सुनसान थे और अगर बाहर कोई आवाज आ रही थी वो सिर्फ हंदोस्तान के फोजियों की जूत उनकी आवाज गली कोचों में बुँज रही थी हाला कि तक्रिबन पहले ही आच लाख अफ़ाज की मौजूदगी और इसके बावजूद भी कश्मीरियों को काबो करने के लिए मजीद दो लाख फोज तलब कर ली गई उन कश्मीरियों को जो बिलकुल तन्हा बेसर सामानी के आलम में उनको ऐसे महसूर कर दिया गया कि जैसे वो कोई बहुत बड़ी फोज थी लेकिन बदक्समची से जब सुबह एहल यानी जमूद कश्मीर ने आख खोली तो अनों के अपने आपको जो उनकी खुस्थित हासल थी वो चादर उनके सरों से बारत चिन चुका था दफ़ा तीन सो सतर और पैंटीस ए का खादमा हो चुका था इसके खादमे की पादाश में एक मुकमल रियास्ट को तारीखी हिंद की मैं पहली दफ़ा एक मुकमल रियास्ट को डिग्रेड किया गया और उसको दो यूनियन ट्रेरिट्रीज जमूद कश्मीर में मनकस्म कर दिया गया था और इसके पाद जमूद कश्मीर में आईसे आमराना एकामात जारी कर दिये गए और पूरी कोम को अक्वाम आलम से मनकता कर दिया गया उनकी शिराकत ठीन दिये गई उनकी माईशे का पठा बिठा दिया गया उनको माईशी बदावाली का शिकार की आगया ये वो आलम था उस वक्त कि जिस से जम्हु कश्वीर की आवाम बिल्कुल बिचारी बेखबर थी लेकिन हंदोस्तान ने उनको शबखुन मारके उनके तमाम हुकूख सलब कर लिये थे अब मैं आपकी सवाल के तरफ जा आऊँगा क्योंकि जो मौझूदा हालात है दुनिया में आप अगर देखेंगे इस वक्त जो गज़ा की सूरच हाल है पूरी अक्वाम आलम सरापा एहत्याज है लेकिन बदक्समती से जो हुकूमरान तबका है जनकी अपनी वेस्ट इंट्रस्टेड हैं उनके अपनी गोल्स हैं उनके एकनॉमिकल इंट्रस्टस हैं और उनके डिपलमाटिक इंट्रस्टस हैं अपने अपने खिते में वो उस हिसाब से आपकी पॉलिसी वज़ा करते हैं और उसी का शिकार जमू कश्मीर की अवाम हो च पाकिस्तान मसले कश्मीर का एक मुकमल फरीक है पुरा हक रखता है अगर पाकिस्तान कश्मीरियों की पुष्ट पे न होता तो पता नहीं हंदोस्तान जमुर कश्मीर में कितने घजा कर चुका होता इसके साथ साथ बिलकुल शेक्स आप गजी सुराओं जी शेक्स आप दूसरा बड़ा इहम सवाल है कि देखें हिंदोस्तानियों का फोजी फोजी वो होना जैसे के मैंने पहले भी कहा और किसी साथी ने यह भी कहा कि इस्तमाई वहां पर जयाती का निशाना बनाया गया खवातीन को तो यही पड़ा जलम है और इसके साथ साथ केमिकल वेपन का इस्तेमाल हो ना मैं समझता हूँ कि किसी जंग में आप दुरस कीजिएगा मुझे चारो जो है हमारे दोस जो है आपको ज्यादा पता होगा किसी मुल्क में शायद अगवानस्तान में अमरीकन ने भी केमिकल वेपन का इस्तेमाल नहीं किया खुरसें बिल्ट गण जो इस्तमाल हुई है लोगों की आँखें नकाली है चेरे दाकदार होगें बिलकुल मैं उनकी बात करा था लगों की ये परिंदू का फूल होता है उसको शिकार करने लिए इस्तमाल होती है इंदर्स्तान ने ये बकफ़दा कश्मीर में लोगों पर इस्तमाल किया है सिवल आवादी पे बच्चियों पे 18 मेनेट ये एक बच्ची उबा बेबी वो उसकी आँख निकल गए इतने खुबसरों बच्ची कहीं और लोगों के चेरे दागदार हो गए ये सारी चीज ये वालेशन थी ये असलमा कोई भी कोई भी दुनिया का एक फ़र्द ना कश्मीरी ना पाकिस्तान ना दुनिया का और कोई मुल्क ना इंसनी हुकू का कोई अदारा इंटरनेशनल जिस्टिस अब लाव में ले जाते यूएंडों में जाके ले आते कि कमस कोई ये इनसनी जो वालिशन हो रही है इस पर तो आवाज उठाएं लेकर मसला है कि हमारी जो मैंने पहले बताया था कि जो सफारत का रही है उसको बहुत ज्यादा बश्ची साब बिलकुल आपने वजा फरमाया मगर मैं जो है शेक साब से इस पर जानना चाहरा था खासतोर पर इम्तियास साब से भी इम्तियास साब वाकई जिस तरह से वहां पर ये जो वैपन इस्तेमाल हो रहा है इस्तमाई जैतियां की जारी है तो आलमी सताब पर तो एक हिंदुस्तान का मीडिया चीज़े दिखाता है पाकिस्तान तो 12 हा एक तरज्मान है हम तो हर पाकिस्तानी एक सफीर है कश्मीर का चाहे वो सिन्ज के रहने वाले हो पंजाब के हो के P के हो मगर ये चीज़ जो है अक्वामी मतेयदा में य्उनाइटके बाद हम भी हर स की जाती है। अंत्यासाब चैन्ट का कषपीर स्थिफिर के यह बारत ने जो है माफूस कषपीर स्थिफ़ाएं रड्ल का वाम रहे देखे वहाँ पर रहे हुए है उड़ इक देंड । 59 की वज़े से जिस तरह माँ पर सौदराइब साथ ने भी बात की हिपा निसाथ थी छे माँ की बच्ची थी उस पर पैलेट गन बरसाए गए और उसकी जो है आके इसी तरह इंशा है इसी तरह ऐसे बहुत सारे नाम है जिनके जो आंके इस वज़े से जो हैं बिल्कुल वो दे पीजिनिन की रिपोर्ट है इसी तरह बहुत सारे ऐसे एदारों की रिपोर्ट मुझूद है और वो यह चीज़े सब जगह इस वक्त जो है मुझूद है कि मखबूजा कश्मीर में जो जल्म और सित्म हो रहा है वो किस तरह का हो रहा है वहां पर क्या नहीं हुआ है वहां उस गाओं को पूरे तो पुरुए और गाओं को पूरी राज भारत इस संद्याद्दियां की गी धर ये सी पर शकी जिरी धर ही चाहें और जिन बाक राथी फोजें को उनको सदा देनी चाहे थी उनको इन्मात से नवादे गए। आप देके इसी तरह आपelo में जो हुआ हमारे एक जो छ मापक्ली को प Iímरे ङो चाहाइए ख़सोरे भी प्ता सारा कुछ उसक्राना यू थो भी अधारd तो पेंड वर यूज्ण को पर द्याइए इअbनाommes लेख पैश्वारी रिबाचा देखे हमारे अबजर गोरु साथ वो जो उसको फांसी दी गई उसमें यही का गया बारत की सुप्रीम कोट ने के हम अपने लोगों को मुतमें करने के लिए इसको जो है फांसी पे दे रहे हैं तो वो आज का तैयार जेल में उसकी अभी तक उसकी जो जिसकाई की वो हमें वह के लोगया कीन को अभी तक नहीं दीगी हमारे ङो महमत अश्रफ सेराई साथ जो तैरीक उर्यक के चैयरमेन थे उसको ज्मू जेल में शेहीद किया गया इसी तरह गिलानी साहफ हमरे काईट जो थे वह उनके कामा आताव बाहुमेद शाह साहब उसको त्यहार जेल में शेही सर कई कई हुर्यत रहनमा आज भी जेलों में हैं कई हुर्यत रहनमा आज भी जेलों में हैं और कई नोजवान जो है मसरत आलमबाट साहब है इसी तरह जो है यासीन मलिक साहब है यह जो है आसे इंद्राइबी साहिवा है जो 34 खवातिन के साथ यह जेल में हैं और बारत देखे ना अब उन्हों ने वहां पर क्या अब कुछ दिन पहले कानून लाए वो अगर हफ़ते में घर वालों के साथ एक अब बात नहीं कर सकते हैं अपने खादान वालों के साथ हमारे हजारों नوجवाण जो हैन वारत के मुटिर भारत के मुटिन जेलों में नजाड़ बने उनको वात करने नहीं दी जाती है वजजह यही है कि थेमलियर निमबर है नको अज्याद दी जाए और उनको उड़ा ज है अगर वो तहरीक के साथ इस्ताम से साथ और बड़े ज़बे के साथ अभी भी खड़े है उतना वो वारत किता भी उनको लालच या कोई भी चीज़ देखे भी अभी तक उनको तोड़ नहीं सका हमेशा जो है कश्मीर के अवाम ने पुरमन जद जद जयाद की और हक पे बमनी जद जयाद की है आप देखे हाली में एलेक्शन हुए तो वहाँ पर बीजियो पीक को अपना कंडेर नहीं मिला जो अब जीद के इंजिनर हिशील साथ वो जेल में थे उसे लाकू वोट दिये फ्ली ऐसे और दो भी एक सोब्सक्राइब करें आप कश्मीर के हावाले से और कहते हैं कि कि यहां पर अमन के लिए आप पाकिस्तान के साहथ बात करें खर वहांच हरें यह चीज़े है कि बारत हमेशे जो है बीजेपी नी जतने भी कोशिश की वहां पर जलम व सित्म करेंगी माख़ूसा कश्पी ने हमेशे जो है अपनी आजादी के लिए आवाद करूँगा जितने भी वजिर आजम पाकिस्तान या पाकिस्तान की फॉरिंड पॉलिसी की अगर हम बात करें तो कहीं ने कहीं हमारे प्राइमिनिस्टर जब भी जाते हैं चाए वो मौझूदा हुकूमत के वजिर आजम शाबाज शरीफ जाएंगे या माजी में जितने वजिर आजम गए हैं उन्होंने तो पहला लफ जो स्टार्ट किया है अपने स्पीश की पूरी दु पर OIC में कश्मीरियों का केस तो लड़ रहे हैं पीछे तो नहीं अटे हम शेक्साब जी इसमें कोई शक नहीं है या पाकिस्तान ने हमेशा कश्मीर का केस ना सिर्फ कोमी सतह पे उजागर किया इसको बरके बाइनल अक्वामी सतह पे भी आपने भी वज़रा-इजम की बा की असम्बली के फ्लोर पे बुरहानवानी का नाम लेके अक्वाइम आलम के नमाइंदगान को ये बावर कराया हैं कि पाकिस्तान कश्मीरियों के हुकूप के लिए हर महाद में उनकी वकालत करेगा और पाकिस्तान का जो भी नमाइंदा किसी भी मुलक में हैं इसमें कोई शक नहीं कि बेशक्षक मुश्किलात और मसाइल के बावजूद जो पाकिस्तान अपने हज़ि इस चतात से बढ़कर कश्मीरियों की मदद कर रहा है ये उसकी पाकिस्तान की जमेदारी भी है पाकिस्तान का फरीजा भी है कूए कि ये बरह रास इस मसले का एक फरीख है और अक्वाइम आलम में उसकी जिम्यदारी बनती है कि वो कश्मीर केस को उस तरह प्लीड करे जिस तरह इसका हक बनता है लेकिन यहां पर मैं एक और बात अर्ज़ करना चाहूंगा जो हंदूतवा एजंडा के हवाले से क्योंकि इस वक्त जो बीजेपी की हकूमत जो है उसके पीछे जो आर एसस कार फरमा है उन्होंने रियास जिम्वा कश्मीर को देवी डेवताओं की सरजमीन करा देना शुरू किया है उन्होंने वहाँ पर ऐसे ऐसे मजभी रिसूमात राइश करने शुरू कर दिये हैं ताकि हंदूस्तान के हंदूं को कश्मीर के जरी जमीन के साथ मजभी बन्यादों पर उनका तालुक जोड़ दिया जाए ताकि वो कश्मीर गाटी को अपना हक समझते हैं और अपना दिनी परीज़ा समझते हैं और अपना धिनी फ्रेजा कर कोशिश करें ताकि कश्मीर उनके कबजे में हमेशा रहे लेकिन जमु कश्मीर की आवाम ने वहां की सियासी तन्जिम उने भी और वहां की मज़िभी तन्जिम उने खुसुसां जो कारणामा अंजाम दिया है पर्टिक्लर ने मैं जमात इस्लामी का नाम लेना चाहूंगा जिनका स्कूल्स का बहुत बड़ा सेट अप है जहां पो कश्मीरी बच्चों को दीनी और इस्लामी तर्बियत के साथ उनकी परवरिश कर रहे हैं ताकि जो इस्लामी तश्कुस है जमु कश्मीर की आवाम का वो कहीं पामाल नहो जाए बिल्गुल मैं सर बशीर साथ की दरव जाओंगा बशीर साथ एक तो तह है कि पाकिस्तान जिद्रें भी आप रहनमा हैं पूरी दुनिया में कश्मीर की आवाज और कश्मीरों के साथ जो बीती है और अब भी भी जो बीत रही है उसकी तो बात कर रहे हैं मैं सर हिंदुस्ता हिंदुस्तान आप भी एक राइटर हैं हिंदुस्तान और खास तोर पर बीजेपी और फिर जो उनका एक विंग है आरेसेस वो तो कोशुश कर रहा है कि किसी भी तरह जो है जिस तरह शेक्साब ने का कि सरजमीन कश्मीर को एक बजबी और हिंदुवत इंतहा पसंद तंज बशीर साब जी ये तो बिलकल आप जो कह रहे हैं ये बिलकल नई बात नहीं है बलके बी जी पी जो है बारती जंदा पार्टी उसका तो बन्यादी जो मंशूर है जो बन्यादी मकसद है वो यही है कि इन्दस्तान और इस पूरे रीजियन में आखरी मसल्मान जब तक यहा बनियात पे ना सिर्फ कश्मीर में बलके पूरे बरसगीर में उनका जो है वो यही काम है इसी बनियात पे काम कर रहा है उसमें कितने काम याब होते हैं कितने नाकाम वो अलग जीज़ है अब कश्मीर पे चुंके उन्होंने गहर कानूनी और गहर आईनी कबजा किया हुआ है किसे पे तो उस पर वो अपनी अमालदारी गेरकारणी तरीके पे इनसानी हुकूप की खिलावर्जियां करके रियास्ती तशद्द करके वो अपना अजंडा नाफ़स कर रहे हैं और उसी बन्याद पे जिसे हमारे साथियों ने का है कि वहां मजामत हो रही है और ये बहुत वंद्रालाक लोग मसला लोग जो है नही तशद्द कर रहां लेकिंप मुदी साफ ने में किया कि उन्सक्राइब कि ऐसरा था नाकाम बना दिया और दुनिया वहां अगर शुरू होते है उसमें अगर कहीं कोई पॉलिंग होती है जो भी होती है तो बाद में देखा लजाएगा लेकि फिरा जो मुदी का अजंडा था जो दावा था वो लोगों ने अपने जानों पर अपनी मैशियत पर अपने इज़त पर खेल के मस्तरद कर दिया ले ले चनवा चलती है और इसका पूरा परसू करना पड़ता है जैसे आप है आप साथ आप के साथ साथ जतने भी यो जो रहनमा हैं वो भी मैं समझता हूँ कि मैं देखता हूँ कि आप लोगों की कोशिश हैं बड़ी आहम हैं मर इसके साथ साथ हर साल हम देखते हैं कि पूरी दुनिया से कश्मीरी ट्रेविल करके जाते हैं और युनाइटे नेशन के सामने एक वरपूर मुझारा भी करते हैं और कश्मीर के जो अकासी और तसकी तस्वीरे जो हैं वो हर आने वाले दुनिया के हुकमरानों को दिखाते भी हैं ऐसा नहीं कि सिर्फ एक दिन है पांच तारीख ये तो हर सालो साल हर दुनिया की अमबेसी के बाहर एतिजाज होता है और खास दूर पर इंडियन अमबेसी वो इतना बड़ा है, इतना चलाक है और इतना जो वो जो शातर है कि उसके लिए लवाई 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 हमें जो हिकमत अमली बनानी पड़ेगी और यह इसलिए है कि 77 साल से वो कौम भी लड़ रही है काम ने भी बहुत सफर किया है किश्मीर के वे लेवाई बड़ पाकिस्तान ने भी सफर किया ल्हाज़ा यह इंदोस्तान के साथ उसने छे अजाद 600 चैनल बनाए हुए पाकिस्तान के खलाफ कश्मीरियों के खलाफ प्रोपगंडा करने के लिए दुनिया में छे सो चैनल उसके सिर्फ इस बन्याद पे काम कर रहे हैं कि कश्मीरियों को देशेदगर्द डेकलियर करो और पाकिस्तान को देशेदगर्द डेकलियर करो कि यह देशेदगर्द मुल्क है। सिर्फ इस बन्याद पे 600 चैनल काम कर रहे हैं। अगर ऐसे बैठे रहेंगे कि हमने मजारा कर दिया आज आज के दिन आप देखते हैं रोगाना की बन्याद पे आज पाकिस्तानी मीडिया में जैसे आप लोग आज बहुत मतार्व को तो यह वहाँ इंडिया का मीडिया तो रोज प्रपागंडा कर रहा है कि कश्मीर में आतक गुदाना की बनियाद पर एकमनत अम्ली बनानी पड़ेगी के इंडिस्तान और बेजीबी का जो एजेंड़ा है जो वहां त्रेक्टीकली हो जो वह आगदाम कर रहे हुमन राइट्स वालेशन कर रहें उसका डेली की बनियाद पर रोजणा की बनियाद पर उसका पॉडिंग की वो दुन्या को दिखाईे भी और खास तरा आप भी देखते हैं कि बोछ से आप से चैनल जो है उनके नमाईदों को जबरी तरप हिंदुस्तां से निकल जाने का कहा और वीजा तक उनके केइंसल कर दी इए उसके बात अब तक kश्मीर की अधर अकसे नहीं है उस मीडिया को जो जाके आम किसी कश्मीरी से बात कर सके तो हिंदुस्तान एक तरफ तो सबसे ज़्यादा डिमोक्रिसी का रोना रोता है और दूसरी तरफ कश्मीर का मसला फिर फिर आजादी सहाफत की बात करते हैं बच्छ्मयर पहात के उनुद का मसरत जो आज वह स हमती हमारी नहींड ocas cał्कोंस साथ है भान वारन एंशादी तो मों में पहुत सूर्णातुरत बात पाँच साल के अभी पहले का मसर्रत जहरा जो है वो इंटरनेशनल आवाड याफ्ता जनल फोटो जनलिस्ट है उसको कश्मीर से निगलना पड़ा गैरेस्ट कर दिया था फिर बेनल कोमी प्राइशर जब आया तो इन्हों ने क्या किया कि उस पर वो सेफटी एक्ट तो नहीं लगाया जैसे के खुरम पर इंकर हैं बड़े बड़े इंकर पाकिस्तान के रोज़ाना की बनियाद पे कौन जेल में आए कौन बार आए कौन जीता कौन आरा यही चल रहा होता है लेकिन अगर ठीक है पांच है कैस्ट को हो गया पांच फैबरेरी को फिर करेंगे फिर किसी इमतिया साब में वाइंड कंट्रोल पे आपने देखा कि दोरों तराफ जो है एक ऐसे जज़बाती मनाजर थे जो दुरियां को कम से कम पाकिस्तान की मीडिया और सोशल मीडिया ने तो दिखाए तो समझते हैं कि यह अब जो चिंगारी है यह यकिनी तोड़ पर हिंदुस्तान के लिए आग में तब बनी है वहाँ पर तो अगर जिस तरह पाकिस्तान में आज और पूरी दुनिया में जिस तरह लोग निकले हैं मगबुजा कश्मीर के अवाम को एक होस्ता मिलता है और यह उनको समझ आती है कि हमारे पीछे कोई है तो और वो भी यह भी आपने आप में जहन में बिठा लेत जिसमें उन्हों ने सारे पार्टिउंग की दावत दी थी इसमें जो है मैं खुद भी वहाँ पर मौजूद था हम मुफिले पार्टिउंग पास गए पीपलिस पार्टी अमक्यम के पास गए तहरी के इनसाप के पास गए सब ने हमें अच्छा रिस्पांज दिया और सब जो हमारी रेली में शर्कत भी उन्होंने की और बशीर सोरेजगाई भी वहां पर मौजूद थी इनका भी काफी हमारे साथ तावन रहा है तो वहां पर जो है एक जंडे तले पाकिस्तान और आजाद कश्मीर का जंडे लेके पूरी पार्टियां जितनी भी यह जो पर उसमें होई और अच्छा मेसेज गया उस वकट कश्मीर के लिए भी और पूरी दुनिया के लिए भी के पाकिस्तानी जो अब अब जी सर बिल्कुल आपने वज़ा फरमाया जो पाकिस्तानी है उनका मेसेज बड़ा अच्छा गया टाइम की कमी है कुसुसी टांफिमेशन जो पू सोरते ही जिका कुसुसी टांफिमेशन इनमें मुख्लफ फूर्यत रहनमा साफी तज्या निगा रहे मुख्लफ कालम में मिसां सांगाल करने कोश्च करने कोश्च करें से तताया तो फैसल जी गड़ी में यह फैसलो त्छन कपे तक कश्मीर जी आज़ादी कश्मीर सां थी जी उनके आज़ाद की करा जी आइमानों के उते अदल ए इनसाफ किया मिली सके कुसुसी टांस्मीशन मों आज़े मुखे इजाज़ाद नीदा सुबाने मुलाकात थे नी अलाफिस